तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crimetak की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी crimetak की फैमिली अच्छी होगी, अपना ख्याल रख रही होगी, अपनों का ख्याल रख रही होगी और कोरोना की इस जंग में सभी अपने अपने तरह से लड़ाई लड़ रहे हैं और उन सभी का हिस्सा है हम सब। तो हम सबको भी अपना अपना फ़र्ज़ निभाना है ताकि इस लड़ाई से जल्दी हम लोग पार पाएँ, इससे जीत पाएँ और ज़िंदगी वापस फिर से उसी ढर्रे पर आए जिस ज़िंदगी को जीने के हम सब आदी हैं। अब आज की कहानी सीधे बहुत ज़माने से, काफ़ी वक्त से, जबकि जब से crimetak पे कहानी का सिलसिला शुरू हुआ, शायद बहुत सारे लोगों की ये डिमांड थी हिटलर की कहानी। तो आज मुझे लगा कि हिटलर की कहानी और ख़ास तौर पर उस हिटलर की कहानी के साथ हिटलर की मौत और हिटलर के आखिरी जो कुछ पल थे एक बंकर के अंदर, वो कैसे क्या कुछ हुआ वहाँ उस दिन, कैसे हिटलर ने मौत से पहले अपनी पुरानी गर्लफ्रेंड से एक शादी की, किस तरीके से उस शादी के लिए जब पूरे Berlin में रशियन आर्मी घूम रही थी, बमबारी हो रही थी, एक शादी कराने के लिए एक प्रीस्ट को बुलाया गया और उसके बाद शादी होती है, फिर उसके बाद जो कुछ होता है वो सारी चीज़ें आपके सामने रखूँगा। शुरुआत हिटलर से। अडोल्फ हिटलर दुनिया के सबसे बड़े तानाशाह के तौर पर अगर कुछ नाम आते हैं तो उसमें हमेशा हिटलर का नाम आएगा। हिटलर के ऊपर इल्ज़ाम है कई तरह के। एक तो यह है कि सीधे सीधे तौर पर कहा जाता है कि हिटलर कम से कम 60 लोगों के कत्लेआम का जिम्मेदार है। और अगर वर्ल्ड वॉर सेकंड को जोड़ लें, जिसमें करीब 5 करोड़ लोग मारे गए थे दोनों तरफ से, तो उसका भी इल्ज़ाम हिटलर के सर आता है। कहा जाता है कि सेकंड वर्ल्ड वॉर जो था, दूसरा विश्व युद्ध, वो हिटलर की वजह से था, हिटलर की सनक की वजह से था, वरना ये सेकंड वर्ल्ड वॉर ना होता। तो ये सारे ही कुछ, और चूँकि जर्मनी का हिटलर तानाशाह रहा, वहाँ पे रूल किया, लेकिन पैदा जो हुआ था वो हिटलर, वो ऑस्ट्रिया में हुआ था और फिर जर्मनी आता है। लेकिन ऐसी क्या चीज़ थी कि वो जर्मनी का हुक्मरान बन बैठता है और एक पूरी जो उस वक्त चीज़ें थी दुनिया को किस तरीके से बांट देता है, ये सारी कहानी है। पहला वर्ल्ड वॉर जब हुआ, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, प्रथम विश्व युद्ध, जो कि 1914 से 1918 तक करीब 4 साल चला था, इसमें अलग-अलग देश अलग-अलग गुट बनाकर लड़ रहे थे और इस पहले वर्ल्ड वॉर में जर्मनी की बुरी तरह से हार हुई थी, शिकस्त हुई थी।
और इस हार के बाद जर्मनी को जब surrender करना पड़ा तो ब्रिटेन, फ्रांस और उसके जितने भी दोस्त देश थे, इन सबने मिलकर जो जो हारे थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, उनके ऊपर कई तरह की पाबंदियाँ लगाई, कई शर्तें लगाई, कई हर्जाने लिए। इन सारी चीज़ों से एक तो हार, ऊपर से ये सारी बंदिशें, आर्थिक पाबंदी, हर्जाना वसूलना, जर्मनी की हालत दिन ब दिन खस्ता होती गई और जर्मनी कमज़ोर होता गया। जर्मनी में बेरोज़गारी बढ़ने लगी, भूखमरी बढ़ने लगी। वहाँ के जो शासक थे वो लोगों की बजाय अपनी ठाट, अपनी शान बान को देखने लगे और जर्मनी के लोगों में बड़ी तेज़ी से इसको लेकर गुस्सा बढ़ने लगा। इसी वक्त में, ऐसे ही वक्त में हिटलर, जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हिस्सा भी लिया था एक सैनिक के तौर पर, उसने अपनी एक पार्टी बनाई। उसका नाम रखा राष्ट्रीय समाजवादी जर्मन कामगार पार्टी, NSDAP। इस पार्टी को Nazi Party भी कहते हैं और नाजिम जो है, नाजिज्म या नाजी सोच यहीं से पनपती है। तो इस पार्टी के ज़रिए हिटलर ने धीरे धीरे अपनी जो महत्वाकांक्षाएं थीं, जो उसकी ख्वाहिश थी, वो सारी चीज़ें बढ़ाने लगा। और इस पार्टी के बाद, गठन के बाद जर्मनी में वो चुनाव भी लड़ा, पहले उसको कामयाबी नहीं मिले, धीरे धीरे लेकिन उसके सीट बढ़ते गए। लेकिन जो Nazi Party थी और Nazi Party की जो सोच थी वो ये थी कि इस पूरे विश्व में, दुनिया में जो जर्मन है वो सबसे सर्वश्रेष्ठ हैं और इसीलिए उन्हें हक है पूरी दुनिया पे हुकूमत करने का। ये हिटलर की सोच थी और इसको उसने जर्मन के साथ रिलेट किया। तो जैसी ये चीज़ आ गई कि जर्मन सर्वश्रेष्ठ हैं और उनको हक है दुनिया पे राज करने का, वहीं से हिटलर की ये सोच कि जर्मनी से बाहर निकलकर दुनिया के अलग अलग देशों को फतेह करना, जीत करनी, वो सनक उसकी शुरुआत हुई। पहले विश्व युद्ध में जब जर्मनी हारा तो जर्मनी में बहुत सारे ऐसे लोग थे जो इस हार के लिए जर्मनी में रह रहे यहूदियों को जिम्मेदार मानते थे और यहूदियों का तब कोई देश भी नहीं था, जर्मनी में बड़ी तादाद में रहते थे। धीरे धीरे जब लोगों की ये सोच हिटलर को पता चली तो उसने इसको भी मुद्दा बनाया और यहूदियों के नाम पे वो खेलने लगा। 1933 में चुनाव हुआ और हिटलर जो है जर्मनी में चुनाव भारी मतों से जीत जाता है और उसके बाद वो वहाँ का चांसलर यानी कि प्रधानमंत्री बन जाता है। लेकिन फिर चूँकि वो एक तानाशाह था, वो जर्मनी के सारे जो पार्लियामेंट हैं उन सबको बर्खास्त कर देता है और सारे पावर, सारे अधिकार अपने हाथ में ले लेता है, यहाँ तक कि अपने आप को मतलब पूरे जर्मनी का सबसे सुप्रीम लीडर डिक्लेयर कर देता है। और इसके बाद शुरू होती है अब हिटलर की तानाशाही का दौर। सबसे पहले वो जो यहूदी रह रहे थे जर्मनी में, उनको हुक्म देता है कि आप देश छोड़ के चले जाओ। इसके बाद यहूदियों का कत्लेआम होता है। हिटलर को यहूदी पसंद नहीं थे, नफ़रत थी। तो कहते हैं कि हिटलर के दौर में लाखों यहूदियों का कत्लेआम हुआ। यहूदियों की समस्या ये थी कि उनके पास कोई अपना देश तब तक था नहीं, इजराइल तब तक वजूद में नहीं आया था।
हिटलर की एक और थी कि जब पहला विश्व युद्ध जर्मनी हारा था तो उसे लगता था कि पोलैंड भी इसके लिए जिम्मेदार है, और इसीलिए हिटलर धीरे धीरे अब पोलैंड और बाकी देशों पे भी फिर अपना कब्जा करना चाहता था। अपने आप को उसने जर्मनी का सर्वोच्च न्यायाधीश तक डिक्लेयर कर दिया। अब हिटलर की तानाशाही शुरू होती है और उसके बाद धीरे धीरे अब वो जर्मनी से दायरा अपना पूरी दुनिया में बढ़ाना चाहता है, और इसी वजह से दूसरे विश्व युद्ध की एक तरह से बुनियाद पड़ती है। चूंकि जर्मनी की हालत भी खस्ता थी उस वक्त तक, यूरोप के अलग अलग देशों में भी अलग अलग गुटबंदी थी। बाद में हिटलर इधर था, एक मुसोलिनी था जो इटली में था, वो भी एक तानाशाह था, और जापान, ये भी जर्मनी का साथ दे रहा था। तो इटली, जापान और जर्मनी, इन तीनों ने मिलकर एक अपना गुट बना लिया और इन तीनों की अपनी अपनी महत्वाकांक्षाएं थीं, देशों पे अलग अलग कब्जा करना था। तो जब इटली, जापान और जर्मनी एक साथ आए और इनकी हिटलर के बारे में पता चला तो बाकी यूरोप देश और दूसरे देश भी घबराने लगे, अपनी अपनी सुरक्षा को मजबूत करने लगे कि पता नहीं कब किस पे हमला कर दे, कब कौन से देश को वो जीत ले। तो इस चक्कर में यूरोप में भी गुट हो गए देश के अलग अलग। इटली, जर्मनी और जापान एक गुट था। दूसरी तरफ अब फ्रांस, इंग्लैंड, अमेरिका और यहाँ तक के सोवियत संघ, इन लोगों ने एक अलग गुट बनाया। तब तक सोवियत संघ या अमेरिका भी कहें सुपर पावर टाइप की चीज़ नहीं थी। तो इन लोगों ने सिर्फ इसलिए बनाया कि हिटलर के डर से, उधर मुसोलिनी के डर से। और इसके बाद इन लोगों ने ये सब एक मित्र देश बन गए। तो एक तरह से दुनिया दो हिस्सों में बढ़ गई, एक इटली, जर्मनी और जापान, दूसरी तरफ आपके ब्रिटेन, अमेरिका, सोवियत रूस बल जिसको कहें, फ्रांस, ये लोग एक तरफ हो गए। इस दौरान में हिटलर लगातार दुनिया पे कब्जा करने के अपने सपने को पूरा करने की कोशिश करता रहा और यहीं से दूसरे विश्व युद्ध की शुरुआत होती है। और इस शुरुआत जो होती है ये होती है फर्स्ट सितंबर 1939 को, जब जर्मन जो है ये पोलैंड के ऊपर हमला कर देता है। पोलैंड के साथ ब्रिटेन ने एक समझौता किया था कि अगर तुम्हारे ऊपर कोई आंच आएगी तो हम तुम्हारा साथ देंगे। तो हमला पोलैंड पे था, लेकिन एक तरह से इंग्लैंड के ऊपर आंच इसलिए आ गई कि इंग्लैंड ने वादा किया हुआ है, तो अब इंग्लैंड को इसमें बीच में कूदना पड़ेगा।
तो जैसे ही ये पोलैंड पे हमला करता है हिटलर, इंग्लैंड और फ्रांस ये दोनों भी इस युद्ध में टूट पड़ते हैं, क्योंकि उनको पोलैंड की मदद करनी थी। तो जर्मनी के खिलाफ एक तरह से वो दोनों जंग में आमने सामने आ गए। जर्मनी लेकिन तब तक पोलैंड पे कब्जा कर चुका था, लेकिन लड़ाई अब छिड़ गई क्योंकि इंग्लैंड और फ्रांस पोलैंड के तरफ से लड़ाई के मैदान में कूद पड़े थे। इसके बाद लगभग उन्नीस सौ उनतालीस से 40 तक युद्ध नहीं होता, लेकिन माहौल टेंस रहता है, ख़राब रहता है और हिटलर जो है और मजबूत होता जाता है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर की जो सबसे भयानक कहानी शुरू होती है वो होती है करीब वर्ल्ड वॉर शुरू होने के एक साल के बाद। फर्स्ट सितंबर 1939 को पोलैंड पर हमला किया था। नाइन्थ अप्रैल 1940 को जर्मनी अब नॉर्वे और डेनमार्क इन पर हमला कर देता है और इन दोनों देशों को भी अपने कब्जे में कर लेता है, जीत जाता है। अब यहीं नहीं रुकता हिटलर, इसके बाद वो आगे बढ़ता है, बेल्जियम, हॉलैंड और यहाँ तक कि फ्रांस पे भी हमला कर देता है, क्योंकि फ्रांस पोलैंड की वजह से इंग्लैंड के साथ मिलकर जर्मनी का दुश्मन हो गया था, तो वो फ्रांस से भी बदला लेता है। और इन देशों में भी बेल्जियम, हॉलैंड और फ्रांस पे भी वो चढ़ाई कर देता है। फ्रांस को surrender करना पड़ता है हिटलर के आगे और फ्रांस मजबूरी में surrender कर देता है। हिटलर अब तक मजबूत होता जा रहा था। फ्रांस को जीतने के बाद उसका हौसला और बढ़ता है। वो लगता है उसको कि चूंकि पोलैंड की लड़ाई में इंग्लैंड भी शामिल हो गया था, तो इंग्लैंड अब दुश्मन था हिटलर का। उसने अब इंग्लैंड पर चढ़ाई करने का फैसला किया और इंग्लैंड को जीतने का भी उसने मंसूबा पाला। तो जर्मन एयरफोर्स इन्होंने इंग्लैंड पर काफ़ी बमबारी की और एक तरह से इंग्लैंड को बर्बाद करने की पूरी कोशिश की, लेकिन बाकी देशों की तरह इंग्लैंड ज़्यादा कमज़ोर नहीं निकला, मजबूत निकला। उसने जर्मन सेना का डटकर मुकाबला किया और इसी वजह से इंग्लैंड को फतेह करने, इंग्लैंड को जीतने का हिटलर का सपना उस वक्त अधूरा रह गया। और इस इंग्लैंड के ख़िलाफ़ जंग में पहली बार जर्मन सेना थोड़ी कमज़ोर हुई और यहाँ से पहली बार थोड़ा सा हिटलर एक कमज़ोर लीडर के तौर पर देखा गया। ये पहला एक डेंट लगा था। तो जब इंग्लैंड से मुंह की खानी पड़ी तो इसके बाद हिटलर ने अब सोवियत रूस का रुख किया, क्योंकि वहाँ से कम्युनिज्म फैल रहा था और हिटलर कम्युनिस्ट पार्टी और कम्युनिज्म की सोच के ख़िलाफ़ था, क्योंकि वो नाजी सोच का था और उसके हिसाब से पूरी दुनिया पर सिर्फ जर्मन का ही हुकूमत हो सकता था। तो पहली अब तक की तमाम जीत के बाद हिटलर को थोड़ा सा धक्का इंग्लैंड में लगा, लेकिन इंग्लैंड के बाद फिर उसने कहा कि इसकी भरपाई रूस से करते हैं। उसने रूस पे चढ़ाई कर दी रूस के एक बड़े हिस्से पे हिटलर ने कब्जा भी कर लिया, उसकी सेना ने, क्योंकि रूस उस वक्त इसके लिए तैयार नहीं थी और रूस ने सोचा भी नहीं था कि हिटलर ऐसा भी कर सकता है। लेकिन फिर उतनी देर में, उतना टाइम में रूसी फौज फिर इकट्ठे हुई, एकजुट हुई। और जब नाजी सेना यानी कि हिटलर की फौज रूस सोवियत संघ की राजधानी की तरफ बढ़ने लगी तो उन्होंने वहाँ पे रूस में घुसने से पहले उनको घेर लिया और फिर ज़बरदस्त लड़ाई हुई और हिटलर की सेना को रूस से पहले शिकस्त खानी पड़ी और उन्हें वापस लौटना पड़ा। वो रूस पे कब्जा नहीं कर पाए। तो बैक टू बैक इंग्लैंड की लड़ाई में कामयाबी नहीं मिली, उसके बाद रूस पे हमला किया और रूस में भी कामयाबी नहीं मिली। इन दो चीज़ों ने सिर्फ ये नहीं किया कि हिटलर को नाकामी मिली, बल्कि इन दो चीज़ों ने यह भी किया कि हिटलर को एक कमज़ोर के नेता के तौर पे भी देखा गया और ये भी एक सोच आई कि हिटलर को अगर मिल जाए तो हम हरा सकते हैं। बाकी देशों ने ये सोचा। इसके बाद अब रूस और बाकी लोग, चूँकि ये हमला हो चुका था, बाकी देश सारे इकट्ठे हो गए और उनके निशाने पे तीन देश था, इटली, जर्मनी और जापान, क्योंकि हिटलर के ये दोनों साथी थे। पहला काम ये किया कि अब छिटपुट वर्ल्ड वॉर चल रहा है। 1944 में रूस और इसके जो सहयोगी दोस्त हैं, अमेरिका, ब्रिटेन, इन सबने मिलकर इटली पे चढ़ाई की और इटली को मजबूर कर दिया surrender करने के लिए। इटली एक मजबूत दोस्त था हिटलर का। जैसे ही इटली में शिकस्त मिली और इटली को surrender करना पड़ा तो हिटलर को बड़ा झटका लगा, क्योंकि उसकी ताकत कम हो गई थी। और इसके बाद अब सोवियत सेना की जो फौज थी उसका हौसला बढ़ा, वो आगे बढ़ना शुरू हुई। उधर इसी बीच में अमेरिका ने जापान पे दबाव बनाया और एक चीज़ फिर ऐसी हुई जिसे आज भी दुनिया याद रखती है कि अमेरिका ने 1945 अगस्त में हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बम गिरा दिया। पहली बार न्यूक्लियर बम का इस्तेमाल तब हुआ था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। और अमेरिका ने ये जापान को कई वार्निंग दी थी, जो उसने कई दूसरे देश के उस पे हिस्से पे कब्जा किया था वापस करने और बाकी surrender करने, जापान माना नहीं तो अमेरिका ने बम गिरा दिया। इससे जापान की हालत ख़राब हो गई, जापान मजबूर हो गया और जापान को surrender करना पड़ा। तो अब हिटलर के जो दो, दो सबसे अहम दोस्त थे, इटली और जापान, दोनों को surrender करना पड़ा। अब बचा सिर्फ और सिर्फ हिटलर। हिटलर की सेना लगातार कमज़ोर पड़ती जा रही थी। रूस और उसके बाकी जो सहयोगी देश थे वो अब तेज़ी से जर्मनी की तरफ बढ़ते हैं।
जर्मनी के बढ़ने के दौरान हिटलर की जो सेना है मुकाबला करती है, लेकिन हारती जाती है। उसके बाद नौबत ही आ जाती है कि अब रूसी सेना Berlin में दाखिल हो जाती है, जर्मन की राजधानी, और उसी Berlin में हिटलर था। हिटलर को अभी एहसास हो जाता है कि शायद जो जंगी सामान और बाकी चीज़ें हैं और जिस तरीके से बाकी देश एकजुट हो गए, उसके बाद उसके जीत का सपना टूट जाएगा और उसे इस जंग में हार होगी। इसी वजह से 6 और 9 अगस्त को जब अमेरिका ने न्यूक्लियर बॉम्ब गिराया, उसने और भी ज़्यादा हिटलर को फिर तोड़ के रख दिया। अब हिटलर जो है वो Berlin में जब उसे लगा कि जंग हार रहे हैं, रूसी सेना आगे बढ़ रही है, कोई चारा नहीं है, तो एक ख़ास बंकर बनवाया हुआ था उसने ज़मीन के 50 फीट नीचे। वो उस बंकर में अपने ख़ास सेना के जो बड़े अफसर थे उनके और अपने भरोसेमंद लोगों के साथ आखिरी वक्त में जाकर रूसी सेना से बचने के लिए हिटलर उस बंकर में जाकर छुप गया। अब उसको सिर्फ एक भरोसा था कि जो उसकी सेना लड़ रही थी Berlin में, वो किसी तरह रूसी फौज को खदेड़ दे और वो फौज वापस पीछे चली जाए, तभी वो अगर Berlin को बचा लेता है तो फिर हिटलर वापस आ सकता था मैदान में जंग के, और हिटलर की जो एक जगह थी वो शायद बची रहती। आखिरी उसको उम्मीद थी कि ये सेना जो है Berlin की लड़ाई में रूसी सेना को खदेड़ देगी, लेकिन ऐसा होता नहीं है। Berlin में हिटलर की सेना बुरी तरह हारने लगती है और अब लगभग हिटलर और रूसी सेना के बीच में दूरी बहुत कम रह गई थी। जिस बंकर में आखिरी वक्त में हिटलर छुपा हुआ था, उस बंकर का पता और उस चूँकि हिटलर को ये भी था कि इस जंग में उसकी जो हार हुई, उसका कहना था कि उसके अपने ही बहुत सारे आर्मी के जो सीनियर लोग थे उन्होंने उसकी जासूसी की, उसके बारे में जानकारी दी दुश्मन सेना को, और ये सच था। हिटलर के सताए हुए बहुत सारे ऐसे लोग थे उसकी सोच के ख़िलाफ़ जिन्होंने रूस की, अमेरिका की, ब्रिटेन की, इन लोगों की मदद की। हिटलर उसकी रणनीति, उसके कहाँ पाए, कब क्या करेगा, इन सारी चालों के बारे में उसके अपने लोगों ने उसके ख़िलाफ़ जासूसी की और ये दुश्मन को बताया। तो अब ये सारी चीज़ें हो गई और Berlin में रसिया जो रूस की फ़ौज है वो धीरे धीरे बहुत आगे बढ़ने लगी। और अब ये था कि हिटलर को अपनी हार तय दिख रही थी। हिटलर के सामने अब दो रास्ते थे। <clears throat> जो मुसोलिनी के साथ हुआ था इटली में, वो नहीं चाहता था कि वैसी मौत मरे। अगर वो दुश्मन के हाथ लग गया तो उसे ये लगता था कि फिर उसे सरेआम पब्लिक के बीच में फांसी दी जाएगी, उसे पहले टॉर्चर किया जाएगा, बुरी तरह मारा पीटा जाएगा, चूँकि उसके ऊपर लाखों लोगों के कत्लेआम का इल्ज़ाम था।
तो उसके सामने दो रास्ते थे, एक ये कि वो surrender कर दे और दूसरा ये कि ख़ुदकुशी कर ले। surrender करने के पीछे जो चीज़ सोच नहीं काम आई वो ये कि फिर उसके साथ बहुत बुरा बर्ताव होगा और वो ऐसी मौत मरना नहीं चाहता। तो दूसरा ये था कि फिर ख़ुदकुशी कर ले। यहीं से हिटलर की मौत की कहानी शुरू होती है। हिटलर की एक दोस्त थी ईवा, जो लगा लंबे टाइम से उसके साथ थी। करीब 28-29 अप्रैल 1945 को हिटलर ये तय कर लेता है, आखिरी वक्त तक वो कोशिश करता है कि रशियन फौज शायद पीछे हट जाए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। उसके सेना और बाकी लोग उसको रिपोर्ट देते हैं कि अब हम जंग नहीं जीत सकते, हम हार रहे हैं और Berlin पर रूस का कब्जा होने जा रहा है। और एक बार Berlin पर रूस का कब्जा होने का मतलब है कि फिर हिटलर उनके कब्जे में। हिटलर को अब यकीन हो चुका था कि ये जंग हारने के बाद उसका अब बचना मुश्किल है। 29 अप्रैल 1945 को उस बंकर के अंदर अचानक हिटलर ईवा को प्रपोज करता और कहता है कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। ईवा के लिए शॉकिंग थी। ईवा तैयार हो जाती है। इसके बाद ये होता है कि अब शादी कौन कराएगा। Berlin में उस वक्त रशियन बमबारी चल रही है, तमाम दोनों तरफ से सेना के जो बचे हुए हैं वो लोग लड़ रहे हैं। Berlin लगभग खंडर बन चुका है क्योंकि कई दिनों से बमबारी है। ऐसे वक्त में हिटलर का एक ख़ास आर्मी का उसका भरोसेमंद वो जाता है एक फादर को लेने के लिए Berlin में। शाम के वक्त फादर को लेकर बंकर में आता है। बंकर में आता है, जब शादी की बात बताई जाती है तो फिर अचानक पता चलता है कि फादर मैरिज सर्टिफिकेट अपने साथ लाना भूल गया है। अब ये था कि उस सर्टिफिकेट के बिना शादी कैसे होगी, साइन उसी पे होना था। फिर रिस्क लिया जाता है, उस फादर को दोबारा जो ख़ास भरोसेमंद लोग थे हिटलर के, उसके फिर घर जाते हैं उसी Berlin में जिस पे बमबारी चल रही है, दुश्मन की भी नज़र है, पकड़ भी सकते हैं, उसके ज़रिए हिटलर तक पहुंच सकते हैं। लेकिन हिटलर फिर भी रिस्क लेता है, फादर को भेजता है वापस। उसके बाद वो मैरिज सर्टिफिकेट लेकर बंकर में आता है। इसके बाद चुनिंदा लोगों के बीच में, उनकी गवाही के बीच में ईवा और हिटलर की शादी होती है। शादी होने के बाद एक छोटी सी पार्टी होती है उसी बंकर में, और पार्टी होने के बाद हिटलर लगभग तय कर चुका था और कि उसका अंजाम क्या होना है। वो अपने खास गार्ड को बुलाता है अपने पास और उस गार्ड से कहता है कि अगर मैं मर जाऊं तो तुम मेरे शरीर को जला देना और जलाने के बाद उसको दफना देना।
अब ये बात बड़ी अजीब थी उस वक्त उसके गार्ड के लिए भी, क्योंकि हिटलर एक क्रिश्चियन था, ईसाई था, और लाश को दबाते हैं, वो जलाते नहीं हैं। लेकिन हिटलर ने यह कहा कि मेरे शरीर को तुम्हें दफनाना है, जो दफनाना नहीं जलाना है, और जलाने के बाद दफनाना है। इसके बाद उसने कहा कि जब मुझे तुम दफना दोगे उसके बाद मेरे कमरे में जाना और मुझसे जुड़ी हुई जितनी चीज़ें हैं उन सबको लेकर आना और उन सबको भी जला देना। सिर्फ एक पेंटिंग है, एक बड़े मशहूर उस वक्त पेंटर थे, उस पेंटिंग को तुम मत छूना, मैंने अपने ड्राइवर को बताया वो उस पेंटिंग को किसी तरह Berlin से बाहर ले जाएगा। ये उसने आखिरी चीज़ कही। इसके बाद हिटलर अपने कमरे में जाता है, ईवा उसके साथ थी। इससे पहले वो अपने एक और कमांडेंट को बुलाता है और उससे पूछता है कि ये बताओ कि साइनाइड मौत के लिए कितना कारगर है, ये कामयाब है कि नहीं। एक डॉगी जो बड़ा ही प्यारी थी हिटलर को, वो उसके साथ थी। तो वो कहता है कि इसको एक काम करो, हिटलर कहता है कि साइनाइड कितना कारगर है या नहीं है, पहले इसको टेस्ट करो। तो वो जिसको सब बहुत प्यार करता था हिटलर अपनी उस डॉगी को, वो उसके ऊपर कहता है कि तुम टेस्ट करो। वो उसे देता है, सेकंड भर के अंदर उसकी मौत हो जाती है। इसके बाद उस डॉगी को उठाकर उसी कंपाउंड में जो बंकर का था वहाँ पे ले जाके दफना दिया जाता है। तो ये अभी या उसके बाद वो बताता है कि ये टेस्ट ओके है। सब कुछ होने के बाद हिटलर अपने कमरे में जाता है। ईवा साथ में थी। बाहर में उसका एक ख़ास गार्ड था, रोशश, जिसने बाद में एक किताब भी लिखी, आखिरी पलों की हिटलर की। तो वो दरवाजे के बाहर था, क्योंकि जितने भी फ़ोन आते थे वो फ़ोन खुद पहले ये रोशश उठाता था, इसके बाद हिटलर को देता था। तो शाम को उस दिन खबर आई, जो भी फ़ोन उठाया उससे पता चला कि Berlin के हालात क्या है, रूसी फ़ौज बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है और अब Berlin को बचाने का कोई रास्ता नहीं है। ये सब सुनने के बाद हिटलर अपने कमरे में जाता है। रोशश जो उसका गार्ड था वो बाहर खड़ा रहता है। थोड़ी देर के बाद एक फायर की आवाज़ आती है कमरे से, और हिटलर ये बोल के गया था कि मुझे कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, लेकिन दरवाज़ा अंदर से बंद नहीं किया था। थोड़ी देर के बाद गोली की आवाज़ चलने की आती है। रोशश गोली की आवाज़ सुन के कुछ और लोग वहाँ पे आ जाते हैं जो ख़ास थे। थोड़ी देर तक वहाँ खामोशी रहती है, फिर ये फैसला होता है कि दरवाज़ा खोल के देखा जाए। दरवाज़ा खोल के अंदर जाते हैं तो देखते हैं कि हिटलर का सर टेबल पे पड़ा हुआ है, खून गिर रहा है। बराबर में सोफे पे ईफा पड़ी हुई, ईवा, और उसने उस दिन नीले रंग की ड्रेस पहनी हुई थी जिस पे सफ़ेद झालरें थीं, और वो सोफे पे लुढ़की हुई थी और उसका सर जो है वो हिटलर की तरफ था।
चश्मदीद जिन्होंने देखा उसके हिसाब से हिटलर ने अपने सर में गोली मारी थी। ईवा के बदन पे गोली मारने के कोई निशान नहीं थे और कमरे से एक ही फायर की आवाज़ आई थी। ईवा ने उस साइनाइड को खाया था जिस साइनाइड को उससे पहले हिटलर ने टेस्ट करवाया था। तो इन लोगों ने देखा हिटलर मर चुका था, ईवा सामने मरी पड़ी हुई थी। उससे पहले हिटलर ने एक अपने और जो मददगार भरोसेमंद था उससे कहा था कि इस बंकर में 200 लीटर पेट्रोल मंगवा लेना। तो 200 लीटर चूँकि एक तो Berlin में हालात ख़राब, रूसी बमबारी चल रही है, 180 लीटर पेट्रोल मिला था टोटल, वो लाया गया उस जगह पे बंकर में। जब ये हो गया सब कुछ, उसका बताया गया कि हिटलर ने यही आखिरी फरमान दिया है, तो फिर हिटलर की लाश को बाहर लाई गई और उसके बाद उसके कमरे में जो सामान थे जैसा कहा गया था उन सबको एक जगह जमा किया गया। पेट्रोल डालकर हिटलर की लाश को जलाया गया उसी बंकर में। जलाने के बाद उसको वहीं एक गड्ढा खोदकर दफना दिया गया साथ में ईवा को। इसके कुछ दिन के बाद रूसी सेना इस बंकर तक दाखिल हो जाती है। उसके बाद वो इनमें से कुछ लोगों को पकड़ती, जो रशिश रोशश था वो भी गिरफ्तार होता है, पूछताछ होती है, फिर उस गड्ढे को खोदा जाता है, उसमें से कुछ राख और बाकी चीज़ें मिलती हैं। एक दांत का उसको वो मिलता है सेट उसी जगह से, उसको वो अपने कब्ज़े में ले लेते हैं रूसी जो अफसर थे सारे, और उसके बाद वो उसको रूस ले जाते हैं। अब यहाँ से फिर दो कहानी सामने आती। एक ये थी कि किसी ने एक तो हिटलर को गोली मारते हुए ख़ुद को नहीं देखा था, और हिटलर को जलाने और दफनाने की कहानी के वही पात्र थे, वही किरदार थे जो हिटलर के सबसे भरोसेमंद लोग थे, और उन्हीं की कहानी के ज़रिए पता चला कि हिटलर की मौत हो गई है। दूसरी उसी वक्त यह खबर आई कि हिटलर मरा नहीं है, दरअसल वो Berlin से निकल गया था और वो कहीं और चला गया। अलग अलग देशों की खबर आई। लास्ट में आया कि ब्राज़ील में उसकी मौत नब्बे साल की उम्र में हुई, वो भेस बदल के और बाकी उसके बारे में बहुत सारी कहानियाँ आई। लेकिन रूस ने इन चीज़ों को हमेशा खारिज किया। उसकी वजह यह था कि जो दांत मिले थे उस गड्ढे से, जो हिटलर का डॉक्टर था उससे लंबी बातचीत हुई। हिटलर के दांत बड़े ख़राब थे, उसकी बनावट बड़े बेतरतीब दांत थे और उसको मसूड़ों की प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से उसकी सांसों से हमेशा बदबू आती थी। तो जिस डॉक्टर ने हमेशा हिटलर का के दांत, जो डेंटिस्ट था, देखता था, रशियन ने उसको अपने कब्ज़े में लिया और उसके बाद फिर उस दांत के ज़रिए ये दावा किया कि ये दांत हिटलर के ही थे। तो रूसी दावा यही था कि 30 अप्रैल 1945 को Berlin के उस बंकर में हिटलर की मौत हो गई थी। हिटलर वहाँ से कहीं नहीं भागा, कहीं और नहीं गया। और ये सारी अफवाहें हैं कि कहीं कहीं अलग अलग मुल्कों में, अलग अलग देशों में वो देखा गया।
और इस क्लेम का एक सबसे बड़ी चीज़ वो दांत है जो हिटलर के रूस के कब्ज़े में थे। रोसश को बाद में इस रशियन फौज ने गिरफ्तार किया, करीब तेरह साल वो जेल में रहा। तेरह साल जेल में रहने के बाद वो बाहर आता है। बाहर आने के बाद फिर उसने जो किताब लिखी, the memoirs of Hitler bodyguard, 2013 में ये किताब आई थी और नब्बे नब्बे साल की उम्र में अब रोसाश की भी मौत हो चुकी है। तो हिटलर के ज़िंदा रहने की कहानियाँ बहुत सारी बीच में आई थी। आखिरी वक्त में ब्राज़ील में देखने की बात आई थी, लेकिन ये सारी कहानियाँ जो है कभी किसी पुख्ता सबूत के अभाव में किसी अंजाम तक, किसी नतीजे तक नहीं पहुँच पाई। और रूस का ये दावा है कि जो दांत है वो सबसे बड़ा पुख्ता सबूत था, एक तरह का डीएनए था कि ये दांत हिटलर के थे और जो डेंटिस्ट था हिटलर का उसने इस बात की को कंफर्म किया था। तो ये थी कहानी हिटलर की, जिसके ऊपर सेकेंड वर्ल्ड वॉर कराने की का इल्ज़ाम है कि उसकी वजह से हुआ, ऐसे एक शख्स की वजह से, जिसके ऊपर लाखों यहूदियों के कत्लेआम का इल्ज़ाम है। और ये वही जो हिटलर के टाइम में जिस तरीके से जर्मनी में यहूदियों का कत्लेआम हुआ, कहते हैं कि वहाँ से पहली बार यहूदियों को जो जान बचाकर भागे वहाँ से, तब उन्हें लगा कि उनकी भी अपनी कोई ज़मीन होनी चाहिए, उनका भी अपना कोई देश होना चाहिए जो एक पहचान हो यहूदियों की। और वहाँ से फिर इज़राइल का जन्म शुरू होता है, जो 1948 में शायद जब इज़राइल बना तब तक फिर जारी रहा। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर और हिटलर के कत्लेआम के कुछ साल के बाद ही इज़राइल जन्म में आता है। और इज़राइल आज एक देश है, न सिर्फ देश है, मजबूत देश है, और उसके सीक्रेट सर्विस मोसाद के तो कहने ही क्या है। लेकिन जर्मन को पूरे दुनिया पे हुकूमत करने का हक है और यही हुकूमत करने लायक हैं, क्योंकि ये सबसे ब्रिलियंट हैं, सबसे अच्छी सोच है। इस एक सोच के पीछे हिटलर ने पूरी दुनिया को जंग में झोंक दिया। करीब सेकेंड वर्ल्ड वॉर में दोनों तरफ से पाँच करोड़ के करीब लोग मारे गए थे और कहते हैं कि लाखों यहूदियों का कत्लेआम जर्मनी में जो हुआ था वो हिटलर की वजह से हुआ था। तो एक अजीब तानाशाह हिटलर की कहानी, कुछ चीज़ें इसमें छूट गई हों तो आप लोग याद दिलाइएगा, फिर कभी बताते हैं, और कुछ गलतियां हो गई हों तो भी बताइएगा। तो आज इतना ही, फिर मुलाकात होगी कहानी के किसी नए एपिसोड में किसी नई कहानी के साथ। और जो कुछ कहानियाँ गायब हो गई थी सीरीज से, 441 से लेके 46 7, वो वापस अपलोड कर दी गई हैं और आपको अब मिल गया होगा, तो आप जिन लोगों ने नहीं सुनी ज़रूर सुने। तो आज इतना ही, इजाज़त दीजिए।